देखो, कोचिंग का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है? वो आपका जो व्यू है कोचिंग का, वो सिर्फ पैसा कमाना हो सकता है, लेकिन कोचिंग का मीनिंग ये है कि जो नीडी स्टूडेंट्स हैं उनको हमने उनका माइंड जो है वो शार्प करना होता है, उनको अच्छे मार्क्स दिलाने होते हैं, उनकी प्रैक्टिस अच्छे से करवानी होती है, क्योंकि उन बच्चों को ये लगता है कि स्कूल में ज़्यादा उनको टाइम नहीं मिलता, उनके क्वेश्चंस जो हैं उनके आंसर देने होते हैं। और शुरू में क्या होता है, जुलाई से अक्टूबर तक के जो मंथ हैं उनमें उनका सिलेबस कंप्लीट होता है, उनको नोट्स बनवाने पड़ते हैं, इजी नोट्स, ठीक है, इजी नोट्स बनवाने होते हैं। और साथ-साथ एक चैप्टर हो गया, उसका क्विज ले लिया, ऑरल टेस्ट ले लिया, रिटन टेस्ट ले लिया। अब अक्टूबर में तो उनका सिलेबस कंप्लीट होता है, उसके बाद मेन काम आता है उनकी प्रैक्टिस करवाने का, उनकी तैयारी करवाने का, जो आगे की चार मंथ हैं, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी, जिसमें आपने रिवीजन भी करना होता है। रिवीजन क्या होता है? शॉर्ट रिवीजन होता है, समरी होती है चैप्टर की। साथ में टेस्ट चलते हैं, एमसीक्यू टेस्ट लेने पड़ते हैं, फिलअप के टेस्ट लेने होते हैं, वन लाइनर क्वेश्चंस कौन से आएँगे, बोर्ड का पैटर्न क्या है, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन की प्रैक्टिस, लॉन्ग आंसर की प्रैक्टिस, ड्राइंग डायग्राम की प्रैक्टिस, इतना सब करना होता है आगे वाले फोर मंथ में। और उसमें अगर आप एक नए बच्चों को एडमिशन दे रहे हैं तो पुराने बच्चों का कितना लॉस हो रहा है। अब नए बच्चों को फिर आप क्या करवा रहे हो, सिलेबस करवा रहे हो उनके साथ में बिठाकर। ऐसी कोचिंग नहीं चलती भाई, ये पैसा कमाना हो गया सिर्फ। तो बच्चों को आपने क्या शार्प कर लिया, पहले उनका सिलेबस करवाया, अब नए बच्चे आ रहे हैं उनका सिलेबस करवाए जा रहे हो, तो रिवीजन कब करवाया आपने, टेस्ट आपने कब लिए, कब आपने बोर्ड का पैटर्न उनको दिखाया? ऐसे नहीं चलता। तो मेरे लिए सिर्फ कोचिंग का मीनिंग है कि बच्चों को हमने शार्प करना है। जुलाई अगस्त में जिनके एडमिशन हो गए बच्चों के, उन्हीं को आगे हमने इम्प्रूव करना है, ना कि पैसा कमाने के चक्कर में वो तो चलो उनका तो हो ही गया, अब नए बच्चों को एडमिशन दे दो। चलो आप मान लेते हैं आपने एक नया बैच स्टार्ट कर लिया नए बच्चों का, अब चार महीनों में आप उनको क्या करवाओगे? सिर्फ सिलेबस करवाओगे। अगर आपने सिलेबस नहीं करवाया तो बच्चे बोलेंगे हमें पढ़ाया तो है ही नहीं, समझाया तो है नहीं, सिर्फ टेस्ट स्टार्ट कर दिए। ऐसा कर सकते हैं। तो ऐसे कचरा मत करो किसी भी चीज़ का, एक तरीका होता है। एक अगर आपने नॉलेज प्रोवाइड करनी है या अकेला बिजनेस करना है, ठीक है? तो मैं यहाँ पे यही बोलना चाहूँगा कि मेरे से जो नए बच्चे हैं वो रिक्वेस्ट ना करें प्लीज़, क्योंकि जो बच्चे मेरे पास पहले जुड़ चुके हैं मैंने उन्हीं को क्या करना है, इम्प्रूव करना है, तो उनके नए एडमिशन के चक्कर में मैं वहाँ उनका लॉस नहीं कर सकता। ठीक है? बाकी आप समझदार हैं, आपको मेरी बात अगर समझ आई होगी। Thank you.